Nifty at life time high, Sensex at life time high, Nifty 500 जिसमें स्मॉल कैप आता है, मिड कैप आता है, लार्ज कैप आता है, वो भी almost almost at life time high. What next, क्या होने वाला है मार्केट में और कब तक ये सारी चीजें चलने वाली है, तो इसका अगर आप लोग आंसर ढूंढ रहे हो तो बहुत सारे सरप्राइजेस आप लोगों के लिए आने वाले समय में आ सकते हैं। ये जो यूएस प्रेसिडेंट इलेक्शन थे, इसको इतनी आसानी से मार्केट ने कन्वीनियंटली अपने हिसाब से देखा है। मतलब जिस तरीके से पहले बातें होती थी कि अगर बाइडन जीतेंगे तो कितना निगेटिव इंपैक्ट हो सकता है मार्केट पे, फिर बाइडन जीत गए बट मार्केट ने बोला भाई हम तो अब सीनेट की तरफ देख रहे हैं कि जहां पे रिपब्लिकन्स की मेजॉरिटी है और वहां डील्स होंगे। डील्स होंगे मतलब कि वो यूनिफॉर्मली अपने अपने हिसाब से आ, जो डेमोक्रेटिक पार्टी है, डेमोक्रेट्स है यूएस के, वो डिसीजंस नहीं ले पाएंगे और उनको निगोशिएशंस करने ही पड़ेंगे रिपब्लिकन्स के साथ। Negotiations, don't take it otherwise कि कुछ गलत तरीके के निगोशिएशंस, बट निगोशिएशंस मींस कि भाई हमने जो पॉलिसीज बनाई है वो हम आसानी से जो छोड़ने नहीं वाले हैं, तो आपको जैसे कि कॉर्पोरेट टैक्स हाइक्स वगैरह वो करने थे वो नहीं करने देंगे, बट स्टिमुलस देना है तो यस, दोनों ने बोला था कि हम स्टिमुलस देंगे आने वाले समय में, तो वहां पे और ज्यादा क्वांटिटेटिव ईजिंग। स्टिमुलस क्या होता है भाई, मनी प्रिंटिंग होगी, फेडरल रिजर्व और ज्यादा पैसा प्रिंट कर सकता है और उस हिसाब से मार्केट में और ज्यादा पैसा आ सकता है। कोरोना की सेकेंड वेव चल रही है यूरोप में और वो वेव स्टिमुलस और एक स्टिमुलस लेके आ सकती है। फॉर्चुनेटली इस बार जो फैटेलिटीज है वो बहुत कम है, सो it means कि how to treat ये सारी चीजें समझ में आना शुरू हो चुका है। And don't be surprised, Trump हार चुके हैं, China is happy, vaccine कभी भी आ सकता है, that's what I feel. और ये छोटा सा वीडियो आप लोगों के लिए मैंने यहाँ पे प्रेजेंट किया है। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, जय हिंद।